हेलो फ्रेंद्स आप सबकाद मेरे चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत मैं सुनीता राज आज आपके लिए देखिए फ्रेंद्स न्यूबॉन बेबी के लिए कारडिगन लेकर आई हूं जैसे हम जो है कारडिगन को गले से गोल गले गोल गले वाला कारडिगन उपर से शुर के लिए जो मैंने वर्दमान की उन लिए बेबी उन लिए और दस नंबर की सलाइसे से बनाया है और इससे बनाने के लिए आज मैं आपको सारा जो इसका मेजर्मेंट बताती हूं कि मैंने इसे कितने फंदों से बनाया है तो शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने जो है यहां यहां से इसे गले के यह जो फंदे डाले हैं यह यह मैंने यहां पर बटन अभी लगाई नहीं है तो यह मैंने यहां पर लगा दी थी तो मैं आपको दिखाती हूं यह देखिए फ्रेंट्स इसे जो है मैंने यहां से शुरू किया है यहां से लेकर यहां तक जो है मैंने इसमें 50 फंदेर डाले हैं 50 फंदों से मैंने इसे शुरू किया इसकी मैंने एक टो धारि डालने तक मैंने इसका बॉर्डर बनाया है नक का यानि की इसमें रखते हैं, लेकिन जो V-shape के हम इसे बनाएंगे, तो इसमें जो हम फ्रंट दोनों साइड के जो फ्रंट के पार्ट को इंक्लूड नहीं करेंगे, इसमें हमें फंदे बढ़ा, नीचे की तरह फंदे बढ़ते चले जाएंगे, तो इसे क्या किया है मैंने, 50 फंदों क एक जाली डाली, एक फंदे के आसपास जाली डाली, बाजू के 10 फंदे रखे, बैक के मैंने 20 फंदे रखे, फिर जाली डाली, फिर बाजू के 10 फंदे रखे, फिर यहां जाली डाली, और फिर ये 3 फंदे बटन पट्टी की, तो इस तरह से जो है ये, मैंने इन 50 फंदों क का division किया है कि वीजन करने के बाद कि यह देखिए फ्रेंट्स मैंने इसे जो है यह चोदा जालियों तक इसे बनाया है इसमें हमने क्या करना है यह जो हमारी शेप जाएगी जो तीन फंदे हमने बटन पटी के बनाए है दो फंदे बुनने के बाद तीसरे फंदे पर हमने एक फंदे के दो बनाने है यानि कि पहले उसे सीधा बुनेंगे फिर उसे बैक लूप से बुनेंगे निट बैक इसमें ए दो फंदने ये पट्ट पट्टी की तीन फंद रखें तीसरे फंदे पर हमने एक फंदे के दो फंदे बनाने हैं तो इस तरह से हमारे यह तक फंदे बढ़ते चले जाएंगे दोनों तरफ इधर से भी और इधर से भी बटन पट्टी का जो तीसरा फंदा होगा उस तीसरे फंदे को पहले निट फिर बैक लूप से पहले फ्रन्ट लूप से बनाना है फिर बैक लूप से यानि कि एक फंदे के दो फंदे बनाने हैं इधर भी लेफ्ट में भी और राइ टक किसे बनाया एक दो तीन चार पैंधु छह सता यहींनि Sehr 14 जौदा जालियां तक मैंने से बनाया है उसके बाद उसके बाद हमने 14 जालियों डालने के बाद यहां पर जो है मैंने लेफ्ट साइड में बटन होल बनाए हैं तांकि मैं यहां पर बटन लगा सकूं अभी मैंने इसमें बटन नहीं लगाए हैं इसलिए मैंने यह इसको बांदा हुआ था यहां पर मैंने यह तीन बटन होल बनाए हैं बटन होल बनाने के बाद अब इसकी यह जो टोटल लेंथ है कार्डिगन की यह मेरी यहां से लेकर यहां तक 10 इंच complete बनने है इसी तरह से यह बाजू की है बाजू की जो है यहां से लेकर यहां तक यह भी हमारी 10 इंच है और यहां से लेकर यहां तक यह भी हमारी 10 इंच है और यह यहां से लेकर यहां तक आर्म हॉल तक यह जो है यह लेंद हमारी 6 इंच है और आर्म हॉल से उपर तक यह हमारी 4 इंच है तो यह हमारी टोटल 10 इंच बन जाती है और जो इसकी ये टोटल, ये जो चुडाई यहां से लेकर यहां तक है ये हमारी जो है साड़े आठ इंच है यानि कि जो अगर रांड में लगाएंगे तो ये सत्रा इंच हमने जो है ये तैयार किया है। दोनों तरफ का जो अगर आप यह काउंट करोगे, यहां से ऐसे और ऐसे राउंड करेंगे, तो यह हमारी स्तारा इंच चुड़ाई बन जती है, दस इंच लंबाई, 17 रहिंच चुड़ाई बाजू की लंबाई 10 इंच, और इसमें देखिए इस तरह से यह काडिगन जो हैं हमारा थियार हो जयते हैं, कैर ये जो मेंग़ें डालने में और यह मैंने पेट्टर्न डाला या तो मैंने पहले यह श्रीअ आठाइग यही अ बनाए है इसे ही मैंने बाढ़ जूम्हें भी आठाने तक प्लें यह देखिए यह इसकी बैक साइड है यह देखिए यह इसकी बैक साइड है बैक साइड से आपका यह इस तरह से दिखाए देगा और फ्रेंट साइड से आपका यह इस तरह से दिखाए देगा तो आप भी से ट्राइ जरूर कीजिएगा अगली वीडियो में मैं आपको जो ये जो मैंने V-shape बनाया है तो मैं इसका आपको अपर पीस तक मैं आपको अपर उपर वाला जो है ये पार्ट योग पार्ट मैं आपको बना कर दिखाऊंगी तांकि आपको ये बात सारी क्लियर हो जाए कि ये मैंने इसे कैसे बनाया है वैसे तो मैंने आपको ये बता दिया है कि जो बटन पट्टी जो हमारे तीन फंदों की चल रही है जो तीसरे फंदे पर हमने एक फंदे के दो बनानी है इधर भी हमने तीसरे फंदे पर एक फंदा के दो बनानी है तो यह हमारे फंदे जो है यह फ्रंट के बनते चले जाएंगे तो 14 जालियों तक मैंने इसे बनाया है 14 जालियों तक आपने बना लेना है और लंबाई आप अपने इच्छा अनुसार मैंने थोड़ा इसको शोट रखा है आप यह दी से लंबा बनाना चाहते हो तो लंबाई आप अपने अनुसार बढ़ा सकते हो यह मैंने दस बनाया है तो आप 12 इंच भी रख सकते हो लेकिन आपका आर्म होल जो है यह चार से यह साड़े चार तक होना चाहिए मैंने इसे चार इंच बनाया है क्योंकि यह चोटा बॉन बेबी के लिए है यह थ्री से सिख्थ मंद के बेबी के लिए परफेक्ट है मैं उमीद करूंगी कि आपको यह कारडिगन पसंद आएगा तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजीगा शेयर कीजीगा और यदि आप इसे बनाना वैसे तो मैं आपको यह अगली वीडियो में बनाना बताऊंगी इसका जो मैं है उपर का यह पार्ट आपको बनाना सिखांगी तो आप जो है उससे पूरी तरह से जो है क्लियर हो जाओंगे कि यह मैंने कैसे बनाया है नीचे का यह डिजाइन है यदि आपने यह पैटरन भी इसकी पैटरन की वीडियो मैं भी अपलोड करनी है मैंने तो मैं आपको यह पैटरन भी बता दूँगी और साथ में यह वला उपर का यह भाग भी आपको बता दूँग तो यह देखिएगा इस तरह से यह बहुन बेबी का स्वेटर बन कर त्यार हो गया तो वेरे वीडियो को जाज से जाजन लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ तक तक के लिए धन्यवाद